आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नए वीडियो में। आज बात करेंगे किशोर बियानी जी ने जो लेटर लिखा है अमेजन को, उससे सब कुछ स्पष्ट हो गया है कि आगे और पहले आगे की क्या प्रक्रिया होगी और साथ ही साथ में पहले क्या-क्या हुआ है। आइए चलकर देखते हैं और SEBI के रिजल्ट के बारे में भी बात करेंगे। उन्होंने क्लियर बताया है कि अमेजन का इंटेंट यहां पर हेल्प करना नहीं है future group को, बल्कि ऑब्स्ट्रक्ट करना है जो future group और रिलायंस के बीच में डील हो रही है। उससे उनको क्या फायदा होगा? ऑफ कोर्स उनको फायदा है, तब उनके पास में कोई टक्कर देने वाला नहीं है। अभी उनके पास में और फ्लिपकार्ट के मिलाकर 81% ऑनलाइन सेल्स रहती हैं और रिलायंस के पास महज 1%। तो अगर ये बढ़ जाएगा तो फिर रिलायंस इनको बराबर की टक्कर देगा, इसलिए उनका इंटेंशन ऑब्स्ट्रक्ट डील करने का है। किशोर बियानी जी ने क्लियर किया है अपने लेटर में कि उन्होंने 8 बार अमेजन को अप्रोच किया था और अमेजन ने हेल्प करने की बजाय उसको ऑब्स्ट्रक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। आइए चलकर लेटर ही देखते हैं। तो प्रिंट मीडिया की न्यूज है that firm has illegally exercised it right. तो ये क्लियर कट future group ने अमेजन के ऊपर एक आरोप लगाया है। Amazon has also been party to future retail shareholder agreement and its conduct is smacks of malfide with an intent to obstruct the merger of RIL, says the letter. तो क्लियर क्या है? Sorry, Amazon is also not a party to future retail group, क्षमा चाहते हैं, ये नॉट है यहां पर डेफिनेटली। किशोर बियानी जी का कहना है कि ये जो अब इनके हिसाब से आगे हो रही है allegation, this are wilful and material breach of shareholder agreement by Future Coupon and Future Retail. जो उन्होंने ई कॉमर्स जायंट ने एलिगेशन लगाया उसके ऊपर उन्होंने हिट बैक किया है। ये 31 दिसंबर को लेटर लिखा गया है और इन्होंने बताया है कि प्रमोटर ग्रुप के जो future coupon private limited FCPL और future corporate resource private limited है डिनाइड एनी रॉन्ग डूइंग, उन्होंने कोई गलत कार्य नहीं किया है एज पर देयर एक्सपेक्टेशन। और यहां पर Amazon was not party to the future retail shareholder, जैसे हमने शुरू से बोलते आ रहे हैं, Amazon is not party based on the information which are available to the people like us from Trading Circle News. Amazon यहां पर इलीगली अपना एक्सरसाइज कर रहा है right by addressing a series of letter in October and November to market and regulator, stock exchange, Future Limited and its independent director and audit committee, the letter says. अब ये बता रहे हैं कि अमेजन ने यहां पर सारे के सारे जो काम किए हैं could not act as a constituted attorney of Future Coupon Private Limited. तो ये भी क्लियर स्पष्ट कर दिया है कि उनको अपनी लिमिट में रह के काम करना है। यहां से आगे आने वाले समय में लग रहा है कि ये थोड़ा सा दोनों के बीच में एग्रेसिव वर्ड्स ऑफ वॉर चलेंगे।
For avoidance of doubt, doubt parties hereby expressly record their understanding that the promoter and the inventor, investors had no agreement or understanding whatsoever. तो यहां पर देखिए कंट्रोलिंग स्टेक फ्यूचर रिटेल का नहीं हो सकता है क्योंकि यहां पर एफडीआई की पॉलिसी भी पिक्चर में है। और ये जो कॉल ऑप्शन थे इनके पास में, ये तीन साल तक हो सकता है उनको एक्सरसाइज करें अगर यहां पर इन्वेस्टमेंट अलाउड हो रिटेल में एफडीआई के थ्रू। अभी नहीं है तो इसलिए ये नहीं हो पाएगा। यहां पर आपको पता ही होगा कि कोविड के चलते हुए इस सब की दिक्कत की वजह से ये सारा का सारा खेल अब चल रहा है और अमेजन को हेल्प नहीं कर रहे हैं, पर रिलायंस इंडस्ट्रीज इनको अपना कर रहे हैं और अमेजन ने इनका सिंगापुर आर्बिट्रेशन कोर्ट में भी केस फाइल कर दिया था। तो दोस्तों इनके हिसाब से, अभी हमारे हिसाब से प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल एडवाइजर, आगे आने वाले समय में जैसे ही SEBI का अप्रूवल आएगा तो ये बहुत टेक्निकल ब्रेक करके अपना ऊपर के हाई नए लेवल पर पहुंचने की कोशिश करेगा। फाइव बाय फाइव हमेशा याद रखना हमारे चैनल का दोस्तों। और अगर आप स्टॉक मार्केट में लर्निंग सीखना चाहते हैं और आपका इंटेंट है Day Trading करना, तो हमने एक कस्टमाइज क्रॉस्ड कोर्स आपके लिए तैयार किया है एक महीने के लिए। आप चाहें तो उसको यूज कर सकते हैं और आपको स्टॉक मार्केट का लर्निंग का एक्सपीरियंस मिलेगा हमारे साथ में और साथ ही साथ में अर्निंग का एक्सपीरियंस भी मिलेगा। आप चाहें तो मेल ड्रॉप कर सकते हैं। एट थाउजेंड रुपीज चार्जेस है एक मंथ के लिए। चार वीडियो प्रस्तुत है आपके लिए। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।